तो गाईज आज के इस वीडियो में मैं आपको फ्री फायर से रेटेड टॉप फाइब मोस्ट इक्स्पेंसी इवेंट के बारें बताने वाला हूँ आनिकि फ्री फायर में अभी तक में सबसे ज़्यादा लूटने वाला इवेंट आप कह सकते हो है या फिर वो इवेंट जिसमें फ्री फायर में सबसे ज़्यादा डायमंड खर्च होगा हो और हजार दोजार नहीं बलकि लाखो डायमंड खर्च हो गए उस इवेंट को निकालने के लिए तो ऐसे ऐसे मैं आपको आज के इस वीडियो में पांच वेंट के बारे में बताने वाला हूँ जो बहुत ही बवंडर है इसलिए वीडियो का लाइक सिक ज़रूर देखना क्योंकि आपको जानकारी मिल जाए कि ऐसा कौन सा इवेंट है फ्री फायर में जिसमें लाखो डैमोंड लग गए उस इवेंट को निकालने के लिए तो चलिए गाज बिना किसे देरी के आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं और आपको फ्री फायर से लेटेड टॉप फायर मोस्ट इक्सपेंसिव इवेंट के बारे में बताते है गाज पाच में पर जो इवेंट आता है वह ए इंकुमेटर का टॉप किरिमनल वाला जो इंकुमेटर आया था यह तो इसमें सबसे जाता है स्पिन होती थी सबसे एदा डायमंड का ऐसा तो जेनरली 40 होता लेकिन यहां पर आप देख सकते हैं 60-60 का हो रहा है स्पिन ठीक है तो यह एक बहुत ही महेंगा इवेंट था और आपको पता है कि यह जो महेंगा इवेंट है वो आज के समय कितना रेयर बंडल बनके निकल गया है ठीक है कि सबसे जाता है रेयर बंडल हिप बाफ सकुरा के बाद क्रिमनल ली माना जाता है लिकन यह उसमें के इतना महेंगा event था कि बहुत ही कम बंदे ने criminal bundle निकाला और आपको पता है इसलिए rare है क्योंकि बहुत ही कम बंदों के पास criminal है और इसका बोज़े है कि बहुत ही ज़्यादा पैसे लगते थे बहुत ही ज़्यादा diamond लगते थे ठीक है तो यह बहुत ही महेंगा इंकुबेटर में से एक था तो गाई चौथे नवा पर जो event आता हुए token tower event ठीक है और आपको पता है कि यह event में इतने सारे diamond खर्त होते हैं आपको शुरू के 4 token जल्दी निकल जाते हैं ठीक है और सबसे top अले निकालने के लिए आपको 5 token की जरुरूत होती है और वो 5 token आपकी इतनी प्रेसान करती है आपकी इतनी लेती है कि क्या पता है मतलब आपको फट के हाथ में आ जाता होगा इतना मतलब diamond वो लेता है न क्या ही बताएं बहुत ही ज्यादा diamond लेता ठीक है मैंने भी spin करा था चौथा चौथा तो बहुत इजली निकल जाता लेकिन पाच्वा निकलते निकलते वाई बहुत ही ज्यादा diamond खर्च हो जाता यहां तक की 2-3,000-4,000 तक का खर्च हो जाता ठीक है और यह बहुत ही खतरना event पेसे एक है और token tower event में बहुत ही सारा event आ चुक है अभी तक जैसे कि आप देख सकतो यह कोब्रा भी आया था और पिछला M1887 का देखा है तो बहुत सारा event आता है और यह बहुत ही मतलब mega event में से एक बोल जक्तर फ्री फायर की तो आपको टोटल 35 डाइमण खरच करने होंगे तो अभी आपको यह सारा का सारा बंडल निकले का ठीक है तो प्ता है गईजश आपको पता हो कि Corona नहीं निकल सकता है और नौर्मल बंदा डायक्ट एक स्पिन में पचीस सो एक स्पिन का पचीस सो डायमंड का करता भी नहीं है ठीक है लेकिन यह बहुत इक्सपेंसिव एड़ आप बोल सकते हो जिसमें सीजन 1-8 का इलाइट पास का सारा का सारा बंडल आये था और टोटल 14 बंडल आये था आप दे एक स्पिन पचीस सो डायमंड का कोई चाहेगा भी ने अगर अगर कोई निकालना चाहेगा मान लोला फिमेल लोला बंडल निकल गया तो कितनी बुरी बात है उसके लिए तो फिर भी उसको पांस से दस जा डायमंड लगेगा ही ठीक है इसलिए मैं इसको तीसरे नहीं पर क्योंकि इसमें कम से कम तुमको 10,000 डायमंड लएगा इलाइट पास का रेर बंडन निकालने के लिए ठीक है और यह बहुत ही मतलब मेंगा इवेंट मेंसे एक ता जो कि बहुत पहले आया था हमारे फिरी फायर में नमर टू पे जो इवेंट आता है गाईज उसमें पिकासस का स्काइविंग का स्कीन आया था ठीक है जो कि उडने वाला घोड़ा आप बोल सकते हो और यह इतना खतरना एक इवेंट था कि क्या ही बताए ठीक है जिसमें की लोकेस गेमर ने एक लाग डायमंड लगबाग ब लिकिन लोकेस गेमर का नसीब इतना खराब था कि उसको यह निकालने के लिए एक लाग डायमंड वेस्ट करना पड़ा था इसलिए में इसको सबसे दूसरे नमर पर रखाओं क्योंकि एक लाग डायमंड वेस्ट हो जाना एक इवेंट मेंड़ बहुत ही बड़ी बात होती ऊरवल बंदा तो करी नहीं सकता, लोकेज गेमर ही यह सब कर सकता है, क्योंकि वो रिचेस प्लेयर बाणा जाता है, फ्रीपायर का, तो वही एक लाग डायमंड बरुगाद कर सकता है, बाकि normal बंदा 1000 से ज़्यादा diamond spend नहीं कर रहे ते उससे ज़्यादा लग रहा तो event को छोड़ दे रहा तो तो यह बहुत ही event आप बोर सकतो जो कि गरना ने इस पर बहुत ही ज़्यादा diamond लूटे है नमर वन गाई नमर वन पर जो event आता उसका नाम है दिवाली वीस event और यह event इतना खतरनाक था कि अगर कोई बंदा अगर 10,000 diamond spend नहीं करता तो उससे कोई अच्छा आइटम मिलता ही नहीं कोई गम बेकार बेकार आइटम मिलता जो पहले से था इसलिए क्योंकि आपको इसमें ए एक rare gun skin या फिर एक rare bundle निकालने के लिए maximum आपको minimum आपको 10,000 diamond तो खर्च करना ही पड़ेंगे उसके अलावा नहीं निकालता है मतला बहुत कम बंदे को ठीक है 1% को भले निकल जाए एक दो spin में लेकिन जादातर बंदेओं को कम से कम 10,000 diamond spin करना पड़ता है तभी जाके उसको अच्छा मिलता था ठीक है जिसमें कि बहुत बड़े-बड़े यूट्यूबर जो पार्टनर पोराम में है वो बहुत सारे diamond किये थे 20,000,30,500 करके तब जाके उसे आटिक बुलो बंडल तो कुछी को समुराइ बंडल और अज्जू भाई को आप जानते होगे जो टोटल गेमिंग है उन्होंने इस इवेंट के पीछे 2,000,000 डाइमंड वेस्ट किये थे बनी MP40 को निकालने के लिए ठीका क्रेजी बन वेस्ट तो कर दिया लिकिन फिर भी नहीं निकला तब रजु भाई ने इसे परेसानों के छोड़ दिया कि नहीं नीकाल लाव इसमें 5,00,000,00 मुझे वेस्ट नहीं करना है लेकिन 2,00,000,00 डाइमंड वेस्ट करने पर भी नहीं मिलता है गाई, तो समाझ सकतो हो कितना खतर महंगा event और आपको सबसे महंगा इसमें और सबसे ज़्यादा diamond कौन सा event में लगा comment का जरूर बताना आने कि आपको जो आया है अभी तक सबसे ज़्यादा जो diamond किसी भी event में लगा वो कौन सा event में लगा यह comment वो बताना ताकि हम भी जाने कि तुम लोग का maximum diamond कितना खर्चुआ ठीक है और guys top 17 fact का playlist भी मैंने डाल दिया description में उसको भी check कर लेना और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को like जरूर करना और subscribe भी कर देना क्योंकि आपको इस चैनल पर ऐसा ही मज़दार मज़दा वीडियो देखने को मिलेगा तो चलिए आज मिलते हैं नेक वीव में आज के लिए इतना ही टिदन टेक केर और भाई